हर किसी को विजुअल होगा। यहाँ पे मैं पढ़ता जाता हूँ और समझाता जाता हूँ, समझ लीजिए, फिर उसके बाद क्वेश्चन पे आएंगे हम सीधा, ठीक है ना। ओरली बोलने के बाद थोड़े बच्चे कह रहे हैं कि समझ में नहीं आया, कोई बात नहीं। पहला पॉइंट क्या है सर? इनकम एक्रू और अराइज। इनकम एक्रू और अराइज का मतलब क्या होता है? भारत की जमीन पे, यानी इंडिया के अंदर आपने कोई भी काम किया हो। पहले मुझे बताने का मतलब यही था, आपको पता चल जाए एक्रूज और अराइज, क्यों नहीं तो बार बार बच्चे पूछते हैं सर ये है वर्ड क्या। भारत की जमीन से पैसे कमाओगे तो आपका स्टेटस आर ओ आर हो, एन ओ आर हो या एन आर हो, यस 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 का मतलब है तीनों को टैक्स देना पड़ेगा। पहली कंडीशन क्लियर। दूसरा सर, इनकम रिसीव, अगर आपने रिसीव कर लिया या deemed to be receive in India, deemed का मतलब सर होता है आपको मान लिया जाएगा कि आपने इनकम में पैसे रिसीव किए हैं, डीम्ड टू बी रिसीव। अगर इंडिया में रिसीव किया तो किसको टैक्स देना है? तीनों, ठीक है। उससे अगले पॉइंट पे आते हैं, third point, income remitted to India. Remitted का मतलब पता चला बाहर से है, तो किसको टैक्स देना है? इन दोनों को नहीं देना। सिंपल सा मैंने एक चार्ट बना दिया है। इस चार्ट में जितने पॉइंट गिवन है ना पंद्रह, इससे बाहर एग्जामिनर पॉइंट ला ही नहीं सकता। तो अभी जो क्वेश्चन करेंगे ना आपको मैं दिखाऊंगा, इसी पॉइंट में से होगा, बस आपको इनकम टोटल करके दिखाना होगा। अब देखो अगला पॉइंट, अब दिमाग लगाना, business in India but control. Logic क्या है सर? इंडिया के जमीन पे ही काम कर रहे हो तो किसको देना पड़ेगा? तीनों को। Business outside India but control from, मतलब बिजनेस हमारा मैंने बताया यूएसए में, एसबीआई ब्रांच यूएसए में, कंट्रोल इंडिया से, तो मैंने क्या बताया आपको, दो को देना पड़ेगा। सर ये चीजें ना आपको कोई फॉर्मूला नहीं है, ये चीजें आपको ध्यान रखना पड़ेगा, ठीक है ना, कि इस तरीके से है। Past untaxed income, past untaxed income का मतलब क्या होता है? कई बार हम फॉरेन में जब हैं, बाहर जब हम हैं, तो उस केस के अंदर हो है हमारे इनकम को गवर्नमेंट, जैसे कि मान लेते हैं इंडिया के अंदर आपने पैसे कमाया और या फॉरेन के अंदर बात करते हैं आपने पैसे कमाए, वहां पे टैक्सेबल नहीं हुआ, गवर्नमेंट ने उसको एग्जेम्प्ट कर रखा है। पुरानी इनकम है आपकी जो पहले कभी टैक्स नहीं लगाई गई थी, अब वो भारत के अंदर है, या भारत के अंदर ही पहले इनकम आपके पास एग्रीकल्चर इनकम था, उसके ऊपर टैक्स ही नहीं लेती गवर्नमेंट और ना ही लगाया गया था टैक्स, तो ऐसे को बोलते हैं पास्ट अनटैक्स्ड इनकम। पास्ट का मतलब पुराने इनकम, अनटैक्स मतलब गवर्नमेंट ऐसा नहीं है कि आपने चोरी करके रखा हुआ है घर में, इसका मतलब है गवर्नमेंट नहीं ले रही। जैसे मैं फॉर एग्जांपल बात करूं, भारत रत्न जो होता है, जो भी इंडिया के अंदर है, कुछ एक क्राइटेरिया में उनसे टैक्स नहीं वसूला जाता, क्योंकि एक भारत रत्न मिलना बहुत बड़ी उपलब्धि है।
तो उनसे गवर्नमेंट बोलते हैं हम आपसे टैक्स भी नहीं लेंगे। तो उसके इनकम क्या होंगे? इस साल जो पैसा कमाए ठीक है, जो इससे पहले इनकम कमाया उसे क्या बोलेंगे? पास्ट अनटैक्स्ड इनकम। तो अगर कोई भी पास्ट अनटैक्स इनकम होगा तो किसी से भी टैक्स नहीं वसूला जाएगा, वेदर आपका स्टेटस आर ओ आर हो, चाहे स्टेटस आपका एन ओ आर हो, चाहे आपका स्टेटस एन आर हो। क्वेश्चन में कैसे पता चलेगा? क्वेश्चन में बोलेगा previously earn income not tax, या फिर सीधा बोलेगा पास्ट अनटैक्स्ड इनकम। क्लियर? चलिए अगले पॉइंट पे चलते हैं। डिविडेंड फ्रॉम इंडियन कंपनी। देखिए कुछ बच्चों के पास पुरानी बुक्स हो सकती है, तो पहले इस साल से पहले की मैं बात करूं, लास्ट से लास्ट ईयर इंडियन इनकम से डिविडेंड पूरा एग्जेम्प्ट होता था, लेकिन गवर्नमेंट ने अमेंडमेंट किया और कॉर्पोरेट डिविडेंड टैक्स को हटा दिया और बोला आप डिविडेंड पे टैक्स देना पड़ेगा। तो जो भी डिविडेंड इनकम इंडियन कंपनी से है सभी पे आपको टैक्स देना पड़ेगा। सर एनओआर को क्यों देना पड़ेगा? भाई इंडियन कंपनी से डिविडेंड है और इंडियन कंपनी होगा कहां पे? और इंडिया की जमीन आओगे आपको तो टैक्स देना पड़ेगा। समझ रहे हो ना बात को? इसके बाद dividend income from foreign company, मैंने सब में यहां पे यस लिखा हुआ है। यस इसलिए लिखा हुआ है, इसके दो सिचुएशन है। एक कंडीशन ये हो सकता है कि ये पैसा भारत में आ गया, फॉरेन कंपनी से डिविडेंड है ना। एक कंडीशन के भारत में रिसीव अगर हुआ है तो तीनों से टैक्सेबल है। ऐसा भी हो सकता है सर फॉरेन कंपनी से है और भारत में पैसा नहीं हुआ तो एन ओ आर या सॉरी आर ओ आर से तो ले लेंगे, एन ओ आर से नहीं लेंगे, एन आर से भी, यानी फॉरेन में आप रहते हो यूएसए में, यूएसए में माइक्रोसॉफ्ट के शेयर खरीदे, वहां के शेयर से आपको डिविडेंड इनकम है, सारी चीजें वहीं का स्टेटस अगर आर ओ आर है तो ले लेंगे। अगर आपका स्टेटस क्या है एन ओ आर या फिर एन आर तो आपसे नहीं लेंगे। दोनों एस्पेक्ट मैंने यहां पे बता दिया। आप ऐसा मत समझिएगा कि फॉरेन कंट्री से अगर डिविडेंड मिला तो टैक्सेबल करना है। स्टेटस देखिए कि वो व्यक्ति कहाँ है। अगर वो इंडिया में फॉरेन डिविडेंड को रिसीव कर रहा है तो पॉइंट नंबर टू लग गया रिसीव वाला, रिसीव कर रहा है तो पॉइंट नंबर, तब तो तीनों में देगा। अगर वो इंडिया में रिसीव नहीं कर रहा, रिसीव भी वहीं कर रहा है, तो कौन सा पॉइंट लग जाएगा कि आपका बाहर ही कमाया जा रहा है, जैसे कि income earn outside India and receive outside India, तो कौन देगा? देखो मैं दिन दोनों एस्पेक्ट क्वेश्चन को देख के ऐसा मत करना कि सर क्वेश्चन में दिया है फॉरेन कंपनी से डिविडेंड मिला है, हमने यस यस लगाए, यस यस कर दें। हाँ बिल्कुल exactly status plus income India में आया या फिर नहीं आया। अब चलो मैं क्वेश्चन बोलता हूं, फॉरेन कंपनी इंडिया में है, फॉरेन कंपनी उससे डिविडेंड मिलेगा, कहां पे है फॉरेन कंपनी और उससे डिविडेंड मिल रहा है, क्या टैक्सेबल होगा या नहीं होगा? होगा। किसके लिए होगा? तीनों के लिए। पॉइंट कौन सा लग रहा है सर?
फर्स्ट पॉइंट एक्रू और अराइज लग रहा है, ठीक है, थ्री, बिल्कुल ठीक। एग्रीकल्चर इनकम इंडिया, किसान आंदोलन इंडिया के अंदर शुरू से ही जय जवान जय किसान का नारा दिया गया है। भारत के अंदर एग्रीकल्चर से जब कभी भी पैसा कमाओगे तो सरकार ने बोला हम उससे टैक्स नहीं लेंगे, चाहे आपका स्टेटस कुछ भी हो, भारत की जमीन से। एग्रीकल्चर का मतलब ये नहीं है कि आप ऑस्ट्रेलिया में जाके खेती कर रहे हो और वहां से पैसे कमा लिए। तो यहां बोला गया है इनकम एग्रीकल्चर फ्रॉम इंडिया का एग्रीकल्चर वो टैक्सेबल नहीं है। नो नो का मतलब वो एग्जेम्प्ट फ्रॉम टैक्स है। एग्जेम्प्ट का मतलब उस पर सरकार ने बोला तुमसे टैक्स नहीं लेंगे, वो सिर्फ एक प्रमोट करने के लिए। अब देखो मैंने बोला एग्रीकल्चर इनकम आउटसाइड इंडिया और रिसीव इंडिया में हो जाए, कमाया आपने बाहर, ऑस्ट्रेलिया में मैंने खेती किया और मैं रिसीव अगर इंडिया से कर लूं तो पॉइंट नंबर सर टू लग गया इस पे रिसीव वाला। उसके हिसाब से मैंने क्या बोला, yes, agriculture income outside India, बाहर कमाया, ऑस्ट्रेलिया में खेती किया, वहां एग्रीकल्चर इनकम कमाया, लेकिन मैंने इनकम अगर इंडिया में रिसीव कर लिया है उसको तीनों टैक्स देंगे। लेकिन रिसीव देयर हो जाए तो कौन सा पॉइंट लगेगा बताओ? सिर्फ आर ओ आर देगा, क्योंकि उसके अंदर कौन सा पॉइंट लग जाएगा, पॉइंट नंबर नाइन, ठीक है। Gift receive from relative, relative का मतलब क्या होता है आपका नॉर्मल ब्लड रिलेशन से है। आपके जितने भी ब्लड रिलेशन में रिलेटिव की डेफिनेशन बहुत डिटेल में हम पढ़ेंगे, कब अदर सोर्स में आता है, ये क्वेश्चन भी पूछा जाता है। रिलेटिव से बोला जाएगा आपको सिंपली इस चैप्टर में तो सिर्फ बोला जाएगा रिलेटिव से मिला, तो रिलेटिव से जब कभी भी आपको गिफ्ट मिले ना, समझ लेना उसके ऊपर टैक्स नहीं देना, तो किसी इनकम पे टैक्स नहीं देना, कितना भी हो, चाहे एक करोड़ का मिल जाए आपके पापा आपको अगर कोई भी गिफ्ट दे दे तो आप उसके ऊपर टैक्स नहीं दोगे। आपने अपने पापा को कोई गिफ्ट किया तो आपके पेरेंट्स भी उस पर टैक्स नहीं देंगे। रिलेटिव होना चाहिए, रिलेटिव का मतलब ब्लड रिलेशन से है यहाँ पे, और ब्लड रिलेशन से है जैसे आपके ब्रदर हो गए, चाचा हो गए, तो ये पूरा रिलेशन की कैटेगरी में आएगा। गिफ्ट नॉन रिलेटिव, आपने किससे रिसीव किया? नॉन रिलेटिव से, कितना? पचास हजार एक, आपने पचास हजार रुपए तक अगर रिसीव किया तो सरकार बोलती है कोई बात नहीं जाने दो, लेकिन अगर पचास हजार से ज्यादा रिसीव किया तो आपके लिए पचास हजार तक क्या है, आपने इनकम इक्यावन हजार रुपए का गिफ्ट मिल गया आपको आपके बर्थडे पे, और इक्यावन हजार, हजार का आपके बर्थडे पे जो गिफ्ट मिला सभी दोस्तों ने मिलके दिया जो कि आपके रिलेटिव नहीं है, तो अब आपका स्टेटस कुछ भी हो टैक्सेबल पूरे पूरे इक्यावन हजार हो जाएगा। यानी जब आप नॉन रिलेटिव से गिफ्ट लोगे ना तो कितने तक टैक्स नहीं दोगे? पचास हजार तक। जहां पचास हजार से एक्सीड करेगा तो पचास हजार से सारे पे टैक्सेबल हो जाएगा हमारा, ठीक है ना। रिलेटिव से मिल जाए अगर पच-, पचपन हजार का गिफ्ट तो नहीं देंगे। और फ्रेंड से मिल जाए पचपन हज़ार का गिफ्ट तो taxable. Gift on the occasion of marriage, जितने भी ब्लैक मनी को व्हाइट मनी बनाया जाता है मैरिज के टाइम पे बनाया जाता है। अभी एक एक मूवी भी था, मुझे याद नहीं आ रहा मूवी था क्या था, मैंने देखा था, उसके अंदर मैरिज के टाइम पे ही सारा का सारा जो ब्लैक मनी है उसको व्हाइट बनाया। क्या कहा गया कि मैरिज के टाइम पे आप देखना, जो जिनको टैक्स की प्लानिंग करनी होती है ना, वो मैरिज के टाइम पे देखना बहुत सारा गिफ्ट दे देते हैं उसको, कार भी गिफ्ट में दे देते हैं, गोल्ड भी दे दिया सारा। तो वो क्या हो जाता है, मैरिज के टाइम पे जितना मर्जी आप गिफ्ट रिसीव कर लो, वेदर गर्ल्स हो बॉयज हो, किसी के रिलेटिव से आए कहीं से भी, सारा एग्जेम्प्ट फ्रॉम टैक्स है। income tax ने एक रास्ता छोड़ा हुआ है ब्लैक को व्हाइट करने का, एक रास्ता छोड़ा हुआ है ब्लैक का। मैं तो ये कहना चाहूँगा क्योंकि मैरिज के टाइम पे आप गिफ्ट दे दो, आपने जो भी गिफ्ट दिया उससे क्वेश्चन नहीं पूछा जाएगा, लेकिन ये ध्यान रखना जिसने गिफ्ट दिया है उससे जरूर क्वेश्चन पूछा जाएगा कि कहाँ से पैसा आया हुआ है, ठीक है ना। एक इसका सिंपल सा देखो, एक होता है टैक्स प्लानिंग, एक होता है टैक्स चोरी। अगर इंडिया के अंदर कोई भी फॉरेनर आता है और वो गिफ्ट देता है, उससे इंडिया क्वेश्चन मार्क नहीं ले लगा सकता कि आप कहाँ से पैसे लाए, वो तो बोल देगा यूएसए से। तो कई बार टैक्स प्लानिंग के लिए क्या करते हैं, कुछ फॉरेनर को पैसे देते हैं और बोल शादी में बुलाते हैं और बोलते हैं, गिफ्ट भी खुद ही खरीद के देते हैं, वो ब्लैक मनी से खुद ही गिफ्ट खरीद के देते हैं और बोलते हैं कि वो शादी में सिर्फ गिफ्ट देना है, क्योंकि उससे income tax वाला भी नहीं पूछेगा और दूसरा फिर ये भी बच जाएगा। गिफ्ट रिसीव फ्रॉम एम्प्लॉय, मालिक ने अपने नौकर को गिफ्ट दिया तो पांच हजार रुपए तक एग्जेम्प्ट है, बाकी टैक्सेबल है। एम्प्लॉय ने दिवाली पे कोई गिफ्ट दे दिया, कभी भी गिफ्ट दिया, पांच हजार रुपए तक टैक्स नहीं लगेगा, बाकी पे टैक्सेबल लग जाएगा, ठीक है ना। ये पंद्रह पॉइंट है, मैं आपको ये पीडीएफ भी भेज दूंगा। ये पंद्रह पॉइंट है, नहीं आज आ जाएगी, हाँ बिल्कुल मैं ध्यान से भेज दूंगा, मैं लास्ट में मैं पीडीएफ दे दूंगा। अब जो भी बच्चे लाइव क्लास में हैं, कुछ बच्चे ज्वाइन हो रहे हैं, कुछ बच्चे जा रहे हैं, जो भी चालीस पचास बच्चे लाइव क्लास के अंदर हैं, सभी का जो क्वेश्चन पूछना है आप पूछ सकते हो। पहले तो अपने माइंड के कुछ क्वेश्चन, फिर हम बुक के क्वेश्चन करेंगे, या एक क्वेश्चन हो जाए। कुछ बच्चे कुछ कुछ क्वेश्चन पूछ रहे थे लाइव क्लास में, बताइए किसी का कोई डाउट?
सर पंद्रह एक बार और बता दो। ठीक है, पंद्रह। फिफ्टीन पॉइंट डाउट में, देखो फिफ्टीन में गिफ्ट में मैं बात करता हूं। दिवाली के टाइम पे एम्प्लॉय ने, एम्प्लॉयर ने, मालिक ने अपने पास जो जॉब करता है उसको एक गिफ्ट दिया। मान लेते हैं कि छह हजार रुपए का एक गिफ्ट दे दिया किसको, गिफ्ट का मतलब कैश नहीं है, अगर नॉन मॉनेटरी है तो उसको कैश में कन्वर्ट कर लिया जाएगा करंट मार्केट वैल्यू से। छह हजार रुपए का एक मोबाइल फोन दिया एक एम्प्लॉय को, मिस्टर राम को। अब राम एम्प्लॉय, राम ने क्या करा, गिफ्ट रिसीव। अब राम के लिए ये टैक्सेबल हो जाएगा क्योंकि पांच हजार से ऊपर का रिसीव किया है अपने एम्प्लॉयर से। अगर वही राम को वो चार हजार नौ सौ रुपए का मोबाइल फोन गिफ्ट करता तो जब राम अपने टैक्स को भरता तो वो उसको आप इनकम टैक्सेबल के अंदर नहीं लेता, उसे एग्जेम्प्ट बोल देते क्योंकि उसका इनकम जो गिफ्ट है वो पांच हजार से कम का है। एक क्या चीज, अब एक बार फटाफट से मैं पंद्रह के पंद्रह पॉइंट एक बार फिर से मैं बता देता हूं। सर फर्स्ट पॉइंट कहता है कि इनकम भारत में कमाओगे तो कोई भी स्टेटस हो टैक्स देना पड़ेगा। सर सेकंड पॉइंट कहता है भारत में पैसा रिसीव करोगे आपको टैक्स देना ही देना होगा, आपका स्टेटस व्हाटएवर कुछ भी हो। सर थर्ड पॉइंट कहता है कि इंडिया में अगर पैसा रेमिटेंस होता है तो सिर्फ एक को ही टैक्स देना होगा, बाकी किसी को टैक्स नहीं देना होगा। चौथा पॉइंट कहता है कि अगर भारत में बिजनेस है, मैंने ये दो पॉइंट इसलिए डाले हैं, अगर इंडिया कंट्रोल वाले वर्ड से बच्चा कंफ्यूज हो जाता है, कंट्रोल इंडिया से बाहर है, कंट्रोल इंडिया में है, इससे कंफ्यूजन हो जाता है। मैंने बोला अगर भारत के अंदर सेटअप है, कंट्रोल कहीं से भी हो भाई साहब, बिजनेस भारत के जमीन पे, तो इसलिए किसको टैक्स देना होगा, तीनों को। सेटअप बाहर है, बाहर से पैसा कमाया जा रहा है, लेकिन कोई भारतीय उसको कंट्रोल कर रहा है तो दो लोगों को टैक्स देना पड़ेगा। आर ओ आर। एक मेरा छोटा सा क्वेश्चन है, इसका आंसर दीजिएगा, मैं इसी पॉइंट पे आगे लेके चलता हूं। मान लेते हैं कि मेरा एक बिजनेस है, वो सेटअप ना मेरा यूएसए में है, सेटअप कहां है मेरा, यूएसए में, और कंट्रोल इंडिया से हो रहा है, कंट्रोल इंडिया से हो रहा है वो। सर यूएसए की इनकम है पांच लाख रुपए, पांच लाख में से तीन लाख तो इंडिया में रिसीव हो गया, तीन लाख रुपए इंडिया में क्या हो गया, रिसीव। मैंने कहा मैं इंडिया में हूं, मेरा बिजनेस यूएसए में है, यूएसए में सेटअप है, कंट्रोल मैं इंडिया से कर रहा हूं, पांच लाख रुपए इनकम कमाया था जिसमें से तीन लाख रिसीव कर लिया। आप बताइए अगर मेरा स्टेटस आर ओ आर है तो मैं कितने पे टैक्स देने के लिए लायबल हूं? पूरे पांच लाख पे। सर इस तीन पे तो रिसीव वाला कॉन्सेप्ट लग गया, और आर ओ आर हो तो कहीं भी पैसा कमाओगे तो देना पड़ेगा। अगर मैं एन ओ आर हूं तो कितने पे दूँगा मैं? सिर्फ तीन लाख पे, जितना हमने कमाया है। अगर मेरा एनआर है तब भी तीन लाख पे लगेगा। तो वही पॉइंट यहाँ पे कहता है सर कि इनकम आपका outside India, control from India, तो दो पे टैक्स लगेगा, एक पे नहीं लगेगा, एनओआर और आरओआर के। लेकिन आरओआर हो तो, तो टैक्स तो देना ही पड़ेगा। पास्ट अनटैक्स इनकम, पिछले कभी कभी भी आपने पैसे कमाए हो किसी कंट्री में और आपको टैक्स नहीं देना पड़ा हो, तो अब भारत के अंदर भी आपको टैक्स नहीं देना होगा, चाहे आपका स्टेटस कुछ भी हो। Dividend income from Indian company, कुछ बच्चे का डाउट आया dividend income from foreign company अगर मेंशन नहीं किया कि इंडिया में तो नोट देना पड़ेगा। आपको dividend from Indian foreign company mention नहीं किया तो आप नोट दे दीजिए कि रिसीव भी वहीं पे हो गया है, तो एक पे टैक्सेबल कर देना। अगर नोट दे देते हैं रिसीव भारत में हो गया है, तीनों पे टैक्सेबल कर देना उस केस में, ठीक है। अगर इंडियन कंपनी से डिविडेंड रिसीव होगा तो तीनों पे टैक्सेबल, फॉरेन कंपनी से डिपेंड करेगा सिचुएशन पे। अगर इनकम अर्न करते हो बाहर और रिसीव भी बाहर करते हो, आरओआर नहीं बच सकता, बाकी दोनों बच जाएँगे, एनओआर और एनआर। एग्रीकल्चर इनकम अगर इंडिया से कमाओगे तो कोई टैक्स नहीं देना, लेकिन आउटसाइड इंडिया से कमाओगे तो सारा का सारा टैक्स देना। लेकिन आपने नेपाल में एक एग्रीकल्चर एक्टिविटी किया और नेपाल में ही पैसे रिसीव भी हो रहा है, तो किसको टैक्स देना होगा? सिर्फ आरओआर को टैक्स देना पड़ेगा। Gift receive from relative fully exempt हो जाएगा। Gift receive from non relative पचास हजार रुपए तक एग्जेम्प्ट होगा। गिफ्ट रिसीव फ्रॉम एम्प्लॉयर पाँच हजार रुपए तक का एग्जेम्पशन मिलेगा, बाकी नहीं मिलेगा। किसी को कोई डाउट है इस पॉइंट में तो बताइए, फिर हम एक क्वेश्चन पे आते हैं। पहले एक क्वेश्चन भी देखते हैं, फिर डाउट पूछेंगे। आपको भी मैं क्वेश्चन करने के लिए दूँगा।
जी एक क्वेश्चन ये करेंगे, 2008 में आया हुआ है क्वेश्चन एग्जाम में, ध्यान दीजिए आप क्वेश्चन। चलिए आपके सामने एक क्वेश्चन है, इसका जवाब देते जाएँगे, समझते जाएँगे। अभी हमने सीखा है, थोड़ा सा लॉजिक लगाएँगे, नहीं आएगा फिर से हम पीछे पलट के उसको प्रूफ भी कर लेंगे, ठीक है। क्वेश्चन कहता है कंप्यूट मिस्टर एक्स का इनकम बताना है, ग्रॉस टोटल इनकम, चाहे उसका रेजिडेंट आरओआर हो तब भी बता दें, अगर वो एनओआर हो तब भी बता दें, अगर वो एनआर हो तब भी बता दें। तो मैं इसके लिए आरओआर यहाँ पे लिख लेता हूँ, एनओआर यहाँ पे लिख लेता हूँ, एनआर मैंने यहाँ लिख लिया। कहता है royalty income earned and receive in UK. Royalty income, royalty क्या होता है सर? गुडविल के तरीके से होता है। अर्न कहाँ किया गया, रिसीव कहाँ किया गया? अगर यूके में ही रिसीव है सर, कमाया भी यूके में ही गया, तो ऐसे सिचुएशन में आरओआर को तो देना पड़ेगा इनको। पहले पॉइंट में किसी को डाउट, हाँ या ना में जवाब देते जाएँ, जो बच्चे लाइव में फटाफट से जवाब दीजिएगा। आपके कमेंट आने चाहिए, मैं हर बच्चे का चैट पढ़ रहा हूं फटाफट। कॉस्की ने जवाब दिया, बाकी बच्चे भी जवाब दें फटाफट से। All three will pay tax, yes. नहीं डाउट, डाउट हो तो बताना, नहीं है तो नॉट क्लियर। हाँ कॉस्की नॉट क्लियर, समझ में नहीं आया। All three will pay UK. मैं एक बार दोबारा रिपीट कर देता हूं, क्या कह रहे हो। मिस्टर एक्स था, प्रीवियस ईयर का इनकम बताना है, रॉयल्टी इनकम, कोई भी इनकम है, रॉयल्टी मान लेते हैं गुडविल का एक तरीके से इनकम है, और रिसीव यूके में ही, रिसीव अर्न भी कहाँ किया गया, यूके के अंदर, और रिसीव भी यूके में किया गया। मैंने बोला सर आरओआर के लिए टैक्सेबल होगा। सर इसमें से कौन सा पॉइंट लगा है, आप साथ के साथ मुझे ये भी बताएँ कौन सा पॉइंट लगा है, तब पता चलेगा आपको आ रहा है कौन सा पॉइंट लग रहा है। पैसे बाहर कमाए गए और रिसीव भी बाहर ही कर लिए गए, कौन सा पॉइंट लग रहा है, जवाब दीजिए।
आप बताइए, लाइव क्लास में जो भी बच्चे हैं, दिव्या ने जवाब दिया है, दिया ने जवाब दिया है नाइन, रिया ने बोला है कि थ्री। सभी बच्चे पॉइंट तो बोल ही सकते हैं आपके सामने, फटाफट लिखे आपको पता चल जाएगा एटलीस्ट क्या है। कॉस्की ने नाइन, काफी है। चंदा, दिशा, कीर्ति, रवीना, नमन, हर्षित, उदित, अजय, सभी बच्चे जवाब दें। मैक्सिमम बच्चों का जवाब है नाइन, ये बहुत अच्छी बात है। अब नाइन पॉइंट में क्या था? Income earn outside India, receive outside India, taxable will be for only ROR, rest of two NOR and NR के लिए टैक्सेबल। वही काम मैंने आपके सामने यहां भी किया है। अब क्लियर हो गया होगा होपफुली। दूसरे पॉइंट पे चलते हैं, income from business in Bangladesh. अब बांग्लादेश इंडिया का हिस्सा नहीं है, रिसीव देयर, वहीं पैसे रिसीव हो गए, बट कंट्रोल फ्रॉम इंडिया। किसके लिए है हमारा? यानी ये आप कहना चाहते हो सर ये 58,000 यहां के लिए करो और 58 यहां के लिए करो और इसके लिए मत करो। पॉइंट नंबर बता दीजिए कौन सा पॉइंट लग रहा है इस पे, कौन सा पॉइंट लगा? R O R, N O R, Paras Jain का बिल्कुल सही जवाब है। इसके अंदर फिफ्थ पॉइंट लग गया outside India but control India से हो रहा है, ठीक है ना। तो फिफ्थ पॉइंट में देखो मैंने लिखा है सिर्फ दो के लिए, बाकी के लिए टैक्सेबल नहीं है। चलिए आगे देखते हैं। ये क्वेश्चन देखो, आप सोच रहे हो कि ऐसा क्वेश्चन 2008 में एग्जाम में आया हुआ है और 10 नंबर का क्वेश्चन आया हुआ है और आपको बस टोटल इनकम, लेकिन अगर आपको कॉन्सेप्ट नहीं पता है ना तो आप क्वेश्चन को हाथ भी नहीं लगा सकते, तुक्के मार सकते हो बस। सर आगे देखते हैं तीसरे point, income receive outside India, business connection in India, मतलब रिसीव किया, इनकम रिसीव आउटसाइड इंडिया और बिजनेस कनेक्टेड कहां से है। अब देखो इनकम अर्न आउटसाइड इंडिया मतलब मैंने बताया था ना एसबीआई है इंडिया में, इंटरेस्ट बाहर कमा रहा है, लेकिन कनेक्शन बिजनेस तो इंडिया से ही है, भारत की जमीन पे, तो किसको टैक्स देना होगा सर? तीनों को टैक्स देना होगा, बच नहीं सकता कोई भी इसमें। Salary receive in India, received in India, service rendered abroad, अब रिसीव हो गया तो पॉइंट नंबर टू लग जाएगा सर, तीनों को ही टैक्स देना पड़ेगा।
आगे, income from agriculture in Nepal, अगर आपने पैसे रिसीव कर लिए हैं तो तीनों पे टैक्स लगेगा, अगर पैसे रिसीव नहीं किए हैं तो एक के ऊपर टैक्स लगेगा। क्लियरिटी नहीं है, नोट देना पड़ेगा सर, मैं तीनों में मान रहा हूं, मैं ये मान रहा हूं पैसे रिसीव हुए हैं, या चलो ये मान लेता हूं पैसे रिसीव नहीं हुआ नेपाल का, तो सिर्फ और सिर्फ मैं, मैं ये मान के चल रहा हूं, मैंने ये क्लियर कर दिया आपको। देखो past sir, past untaxed foreign income हो चाहे इंडियन इनकम हो, कोई भी इनकम हो, हाँ रिसीव आप कह रहे हो सर रिसीव तो नहीं लिखा, हम वही मानेंगे। कुछ बच्चे बोल रहे हैं सर इंडिया में भी रिसीव तो कर सकते हैं, मैंने दोनों के लिए बताया, नोट दीजिए। नोट देने का मतलब एग्जामिनर को क्लियरिटी कर दिया आपने, सर यहाँ ये भी हो सकता है भी हो सकता है, इसलिए करा, तो उसमें कोई नंबर नहीं कटेंगे आपके, ठीक है। क्वेश्चन क्या था, कंप्यूट ग्रॉस टोटल इनकम। अगर वो आर ओ आर हुआ ना तो उसकी टोटल इनकम ये हो जाएगी, एन ओ आर हुआ तो टोटल इनकम ये हो जाएगी, अगर एन आर हुआ तो टोटल इनकम क्या हो जाएगी उसकी एक अस्सी, आर एन ओ आर पे आप काउंट कर लो एक अस्सी, दो लाख, और अगर आर ओ आर हुआ तो सर तीन, तीन अड़तालीस। फोर्थ पॉइंट बताना है सर, फोर्थ पॉइंट इसके अंदर क्या है, salary receive in India, India में रिसीव हो गया तो रिसीव के केस में आप देखोगे पॉइंट नंबर हमारा सर कौन सा लग गया, रिसीव वाला, और रिसीव बोला गया कि इनकम अगर इंडिया में रिसीव कर लिया आपने तो तीनों को टैक्स देना पड़ेगा। क्लियर। पॉइंट नंबर टू में एनआर को क्यों नहीं, पॉइंट नंबर टू था कंट्रोल, अगर इंडिया से सिर्फ कंट्रोल है तो सिर्फ दो को ही टैक्स देना है, ये income tax का रूल है। अब इसमें ऐसा नहीं बोल सकते सर एनआर क्यों नहीं दे रहा, तो उसका कोई मतलब income tax वालों ने एक लॉ बनाया कि ऐसा सिचुएशन होगा तो उसको ऐसा देना पड़ेगा। जैसे हम क्वेश्चन करते हैं मैथमेटिक्स में, सर इसका आंसर ऐसा क्यों है, तो उसको तो मैं सॉल्व करके बता सकता हूँ। अब जो बातें सेक्शन में लिखा हुआ है सिर्फ मैं आपको सेक्शन समझा सकता हूँ, उस सेक्शन में ऐसा क्यों कर रहा है वो चीजों को एक्सप्लेन कुछ भी नहीं है, उस चीज का है कि लॉ में बनाया गया, कुछ चीजों का एक्सप्लेन किया जा सकता है विद लॉजिकली, जिसका है उसको डेफिनेटली मैं करूंगा। यहां पे सिर्फ इतना ही है कि सेक्शन के अंदर जो six one, आ, six section, six subsection one है उसके अंदर सर यही डिफाइन किया गया है कि ऐसे ऐसे सिचुएशन, वो तो समझो आप किसी भी किताब में उठा लेना, ये वाले इतने डिटेल में पॉइंट आपको नहीं मिलेंगे। वो तो मैंने सारे क्वेश्चंस किए, सारे क्वेश्चंस के पॉइंट्स बनाए मैंने, पॉइंट बनाने के बाद क्या क्या एग्जामिनर क्वेश्चन पूछ रहा है पिछले दस पंद्रह, घुमा फिरा के यही पूछ रहा है, पंद्रह पॉइंट बना दिए और इसमें सारे लॉजिक भी क्लियर हो गए। जिसको ये पंद्रह पॉइंट क्लियर है क्वेश्चन कोई भी कर सकता है आराम से, ठीक है। बुक में पाँच या छह में निपटा देते हैं, लॉ के लैंग्वेज तो तीन चार वर्ड में ही खत्म कर दिया कि ऐसा होगा तो ऐसे टैक्स देना है। अगर अर्न भी बाहर है और रिसीव भी बाहर है तो क्यों टैक्स देना होगा? आर ओ आर हो तो आप इंडिया के अंदर रह रहे हो, सिर्फ टैक्स देने के लिए आप बाहर चले जाते हो, तो इंडिया के निवासी हो तो आपको देना पड़ेगा, ये मानना है। चलिए एक और क्वेश्चन टेस्ट करते हैं, थोड़ा बड़ा क्वेश्चन, इसमें दो तीन पॉइंट तो है ही है, थोड़ा बड़ा क्वेश्चन लेते हैं। चलिए जी ध्यान दीजिए। From the following income earned by the Mr. Z during the financial year 2020-21, determine the residential status assessment year this this आपको बोला गया है। आपका तीनों के लिए बताना है, आपको कब बताना है? If he is not ordinary resident, यानी नॉट ऑर्डिनरी एन, लेकिन हम इसका ना आर ओ आर के हिसाब से प्रैक्टिस के पर्पस के लिए बता देंगे, एग्जाम के लिए तो ये पूछा गया है, लेकिन प्रैक्टिस के पर्पस के लिए हम तीनों ही बता देते हैं ताकि आपको पता चल जाए। कहता है profit from business in Delhi manage from London, तीनों पे होगा। पॉइंट नंबर बताइए कौन सा लगेगा? पॉइंट नंबर दिखाना नहीं होगा, मैं पूछ रहा हूं। कुछ बच्चे होते हैं ना धूल में भी लठ मार, तीनों ने सुना बोल दिया, तीनों ने, पता भी तो होना चाहिए ना कि पॉइंट नंबर कौन सा है।
पॉइंट नंबर वन, ठीक है, तीनों पे ऑल पे होगा, ठीक है। तो यहाँ पे मैं हालाँकि आपका एक के लिए मैं अभी दिखा दूँगा। दूसरा, pension service rendered in India but receive London. मैंने सर्विस यानी काम इंडिया में किया था, किसी इंडियन कंपनी में किया था काम, अब लंदन चला गया, वहाँ पे पेंशन रिसीव हुए। ध्यान से सुनिए, pension service rendered in India, India के अंदर मैं नौकरी कर रहा था, रिटायरमेंट हो चुका है, अब मैं बाहर चले गया हूँ और मुझे पेंशन का पैसा मिल रहा है। पैसा कहाँ से कमाया जा रहा है? तो तीनों पे देना पड़ेगा, क्योंकि इंडिया की पैसा अगर इंडिया में से सोर्स हो गया ना, आपका जमीन इंडिया का इस्तेमाल हो गया, इंडिया में से पैसा कमाया गया, तो कोई नहीं बच सकता, फिर तो टैक्स गवर्नमेंट लेके रहेगी। Income property situated in London receive there. अब बताइए, मेरा यूके में प्रॉपर्टी है, रिसीव देयर, तो कौन देगा? सिर्फ R O R. Tax will be charge as land in India. Cos की आपका समझ नहीं आया question. R O R, Paras Jain का बिल्कुल सही जवाब है आर ओ आर। यहाँ पे आएगा आर ओ आर। अगला इनकम एग्रीकल्चर, ध्यान देना, income agriculture land in Nepal receive there later brought into India. देखो रिसीव देयर, पहले तो मुझे ये बात बताना ये है क्या, रिसीव नेपाल में, लेटर ब्रॉट इनटू इंडिया, तो ये हो गया रेमिटेंस, इंडिया लेके आए नहीं। आप पूरी चीजें क्वेश्चन मैं दोबारा रीड करता हूँ। Income agriculture land receive there, मैं देख रहा हूँ कि एग्रीकल्चर लैंड है, पहली बात तो इंडिया के नहीं है, रिसीव देयर वहीं पे हो गया। ब्रॉट आपका क्या कहता है question, later brought into India, बाद में भारत लाया गया। तो मैंने बताया था जब पैसा वहीं रिसीव हो जाए के अंदर बाद में लाया जाए तो इसको रेमिटेंस के कैटेगरी में रखते हैं, और अगर इन केस रेमिटेंस होता है तो किसको टैक्स देना पड़ता है, सिर्फ एक को, आर ओ आर को। तो उस सिचुएशन के हिसाब से सिर्फ ये टैक्स देगा इस तीन लाख रुपए, तीन है कितना है, हाँ तीन, ये होगा तो बाकी ये नहीं देगा। एग्जामिनर ने ये पूछा, ये टोटल करके बता देंगे। Income from business in Paris which control from business Paris में है लेकिन सारा डिसीजन इंडिया से है, तो दो में लगेगा आपका।
सर टोटल इनकम की बात करें, अगर आर ओ आर होता तो पाँच दो सात, पाँच बारह और तीन पंद्रह, उन्नीस लाख। अगर सर एन ओ आर होता तो हमारा एग्जाम का आंसर क्या है? ग्यारह लाख है, क्योंकि एग्जाम में यही पूछा गया था, तो एग्जाम का आंसर ग्यारह लाख। इस पॉइंट में कोई डाउट है तो बताइए, आंसर आप देखना चाहते हैं तो ये देखिए, सिर्फ इसने कंप्यूटेशन देखो, अब एग्जाम में करना कैसे है ये भी देख लो आप, ये भी जरूर काफी बच्चों को बहुत सारा आता है। पहले हमने टाइटल हेडिंग डाला computation of total income mister Z not ordinary residence, नीचे लिखोगे जिस साल के लिए पूछा गया, पर्टिकुलर में सारा वही क्वेश्चन डिटेलिंग में लिखा गया है। ये क्या हो गया और हमारा ग्यारह लाख कैसे आया हमने पीछे कैलकुलेट कर लिया सेम। अब यहाँ पे कुछ चीजें अगर टैक्सेबल नहीं होता और उसका आपको रीजन पता है तो नीचे नोट में आपको देना चाहिए, जैसे कि for example income from property situated London there receive, तो इसका कोई हमारे पास नोट नहीं है, बस हमें पता है कि इस तरीके से होता है। जैसे पास्ट एग्रीकल्चर इनकम, तो हमें नीचे नोट देना चाहिए कि एग्रीकल्चर इनकम इंडिया में नॉट टैक्सेबल है, इसलिए टैक्सेबल नहीं हुआ, एग्जेम्प्ट होता है, इसलिए नोट देना पड़ेगा, ठीक है ना। चलिए एक और क्वेश्चन देखा जाए। अभी तक किसी का डाउट है तो आप मुझसे पहले पूछिए, फिर मैं एक और क्वेश्चन पे आऊंगा। अब क्वेश्चन पता है कैसा आने वाला है, आप पहले उसका स्टेटस निकालिए कि वो आर ओ आर है या एन ओ आर, फिर उसके इनकम को डिटरमाइन करिए। यानी पहले एक सौ बयासी दिन, तीन सौ साठ दिन और वाले सारे कंडीशन चेक करोगे। यहां पे तो बोल दिया ये नॉट ऑर्डिनरी रेजिडेंट है, क्वेश्चन में क्या पता बोलता ये इंडिया में बीस दिन के लिए आया, फिर पच्चीस दिन के लिए आया, पिछले दस सालों तक नहीं आया, इसका इस इनकम निकाल के बताओ। तो फर्स्ट ऑफ ऑल क्या डिसाइड करना पड़ेगा आपको, इसका residential status, फिर डिसाइड करना पड़ेगा computation of total income. One वाले में डाउट है, पारस का कहना है वन वाले में डाउट है। Point one profit from business Delhi, Delhi India में ही है, इंडिया से अगर प्रॉफिट कमाया जा रहा है तो तीनों को टैक्सेबल देना पड़ेगा। Gift receive from employer, gift receive from employer और relative in excess exempt fully taxable. दिव्य, आ, दिया गया कहना है अगर गिफ्ट आपका रिसीव होता है फ्रॉम एम्प्लॉयर और रिलेटिव इफ एक्स, दिया आपका क्वेश्चन थोड़ा सा गलत है, अगर एम्प्लॉयर से रिलेट गिफ्ट रिसीव होता है तो पांच हजार तक एग्जेम्प्ट, बैलेंस टैक्सेबल, रिलेटिव से कोई भी टैक्सेबल नहीं, और अदर पार्टी से होता है नॉन रिलेटिव से, नॉन रिलेटिव से तो पचास हजार तक एग्जेम्प्ट, अगर पचास साठ हजार मिला तो पूरे साठ हजार टैक्सेबल।
और भी जितने बच्चे हैं बताइए भाई फटाफट इस क्वेश्चन में डाउट तो एक और क्वेश्चन और ले लें। पॉइंट नंबर थ्री और फोर, थ्री में income from property situated London और रिसीव देयर, इसमें कौन सा पॉइंट लग रहा है पहले तो आप ये बताओ रोहित कौन सा पॉइंट लग रहा है। एक काम करते हैं ना, क्योंकि टाइम, मैं एक क्वेश्चन रफली दिखा रहा हूं, मैं पीडीएफ दूँगा आपको, बोर्ड पे ध्यान दीजिए। क्वेश्चन नंबर वन देखिए, ये चैप्टर खत्म होते ही फिर हम टेक्स्ट भी कंडक्ट करेंगे इसका। क्वेश्चन नंबर वन ध्यान से देखना, कहता है मिस्टर एक्स एक फॉरेन नेशनल है, यानी वो इंडिया का नहीं है, not being a person in Indian origin, Indian origin भी नहीं है, come to India first time, इस तारीख पे इंडिया आया पहली बार, विजिट 190 दिन करके चला गया, further, uh, sorry furnish the following particular his income during the previous year relevant. कहता है ये फॉरेन नेशनल है, इंडियन ओरिजिन भी नहीं है, फर्स्ट टाइम इंडिया आ रहा है, तो इसका मतलब सर इसने बेसिक कंडीशन तो पूरी कर दी एक सौ बयासी दिन वाला, क्योंकि इंडिया में अब एक सौ बयासी दिन कर दिया इसने, आ गया है, तो इसका मतलब इसका स्टेटस एडिशनल वाला कर नहीं पाया, तो क्या स्टेटस बन गया। अब इसका इनकम जो डिटरमाइन करना है एज पर एनओआर के हिसाब से करना है। Interest receive from government of India किसके लिए टैक्सेबल होगा, तीनों के लिए, तो ऑटोमेटिकली एनओआर के लिए भी हो जाएगा sir. Royalty receive from foreign company outside India paid use by payer, कहता है कि royalty receive from foreign company outside India में ही रिसीव हुआ है, पेड और known how to use payer, और how to use क्या होता है, गुडविल टाइप का होता है, उसके लिए रिसीव हुआ था, तो बाहर ही रिसीव हुआ तो सिर्फ किसके लिए टैक्सेबल, आरओआर एनओआर के लिए तो होगा नहीं sir. Income from agriculture in Bhutan remitted to India, तो सिर्फ आरओआर के लिए होगा, किसी के लिए होगा नहीं। तो इसका सॉल्यूशन देख लीजिए आप एक बार। अच्छा, no to how use in India भी है क्या, एनओआर एनआर, इसका डेज कैलकुलेट कर लीजिए आप। हमें निकालना कब का है, असेसमेंट ईयर इक्कीस बाईस, बीस इक्कीस का होगा, हाँ तो नहीं होगा ये, एंड आप इसका निकालिएगा ना क्योंकि ये आया दस में, ठीक है, तो ये 190 दिन के लिए विजिट करा तो कुछ डेज ना आपका ये एक चार दो हजार इक्कीस में भी चला जाएगा, उससे आगे भी साल एक्सीड कर जाएगा आपका जब आप काउंट करेंगे। तो मैं ये पीडीएफ आपको होमवर्क में दे दूँगा। बाकी जो ऑफलाइन वाले बच्चे हैं पहले वो तो ये टेबल को जरूर नोट कर लें क्योंकि नोटिंग जरूरी है। ऑनलाइन वाले बच्चों का जो डाउट है डाउट पूछिए या फिर ये पहले टेबल नोट करिए फिर छुट्टी करेंगे।